प्रिष्ट संख्या 112 सच्ची संस्कृती को दुनिया के हर कोने से प्रेरणा मिलती है लेकिन वह अपनी ही धर्ती पर पैदा होती है और उसकी जड़ें जन मन में समाई रहती है उपसंगार भारत की खोज जवाहर लाल निहरू जन्म सन अठारा सो नमासी इलहाबाद उत्तर प्रदेश प्रमुक रचनाएं मेरी कहानी आत्मकथा विश्व इतिहास की जलक हिंदुस्तान की कहानी पिता के पत्र पुत्री के नाम हिंदी अनुआद में हिंदुस्तान की समस्याएं स्वाधीनता और उसके बाद राष्ट्र पिता भारत की बुनियादी एकता लड़ खडाती दुनिया आदी जो लिखों और भाषणों का संग्रह है मृत्यो सन उन्निस्तव चौंसट जवाहरला नहरू का जन्म इलहाबाद के एक संपन्न परिवार में हुआ उनके पिता वहां के बड़े वकील थे नहरू की प्रारंफिक शिक्षा घर पर तथा उच्च शिक्षा इंग्लंड में हैरो और कैम्रिज में हुई वही से वकालत की पढ़ाई भी की लेकिन नहरू पर गांधी जी का बहुत प्रवा पढ़ा उनकी पुकार पर वे पढ़ाई छोड़ कर आजादी की लड़ाई में जुट गए आगे चलकर 1929 में वे भारतीय राष्ट्रिय कॉंग्रेस के लहोर अधिवेशन के अध्यक्ष बने और पूर्ण स्वतंतरता की मांग की सन 1947 में जब भारत सोतंतर हुआ तो निहरु जी पहले प्रधान मंत्री बने और भारत के निर्मान में अंत तक जुटे रहे उन्होंने देश के विकास के लिए कई योजनाएं बनाई जिन में आर्थिक और अध्योगिक प्रगती तथा वैज्यानिक अनुसंधान से लेकर साहित्य, कला, संस्कृति आधिक शेत्र शामिल थे निहरु जी बच्चों के बीच चाचा निहरु के रूप में जाने जाते थे शान्ती, अहिंसा और मानवता के हिमायती निहरु ने अंतराष्टी इस्तर पर विश्वशान्ती और पंच शील के सिध्धानतों का प्रचार किया प्रिश्ट संख्या 113 प्रस्तुत पाठ हिंदुस्तान की कहानी का पांचवा अध्याय है अंग्रेजी से भाशांतर हरी भाव उपाध्याय ने किया है इसमें पंडित नेहरु ने बताया है कि किस तरह देश के कोने कोने में आयोजित जलसों में जाकर वे आम लोगों को बताते थे कि अनेक हिस्सों में बटा होने के बाद भी हिंदुस्तान एक है इस अपार फैलाओं के बीच एकता के क्या आधार है और क्यों भारत एक देश है जिसके सभी हिस्सों की नियती एक ही तरीखे से बंती बिगड़ती है यही पुरेपाट की विशेवस्तु है इसी क्रम में पंडित नेहरू ने भारत माता शब्द पर भी विचार किया है और उनका निशकर्ष है कि भारत माता की जय का मतलब है यहां के करोणों करोड लोगों की जय कहने की ज़रूरत नहीं कि अपने छोटे आकार के बावजूद इस लेख का कत्य अत्यंत विराट और प्रस्तुती करण पैना है